हे जंकीज, कैसे हो आप सब? अगर मैं आपसे पूछूँ कि इस दुनिया में इस बहुत बड़ा अगर एक पावर का सोर्स हमें चाहिए जो कि हमें क्लीन एनर्जी दे सके, तो आपके दिमाग में सबसे पहले क्या आता होगा? सोलर एनर्जी पावर या फिर विंड एनर्जी पावर, जो कि काफ़ी क्लीन एनर्जी हमें देते हैं। लेकिन इनकी प्रॉब्लम क्या है? ये बहुत ही ज़्यादा कम एफिशिएंट होते हैं। मतलब जितना हम इनके ऊपर खर्चा करते हैं, जितना हम इनके ऊपर एफर्ट डालते हैं, उसके अकॉर्डिंग ये बहुत ही कम आउटपुट हमें दे पाते हैं। तो अब ये तो हमारी इक्वेशन से चला गया। अगर हम इसके अलावा कुछ और सोचें तो वो क्या है? जी हाँ, आपने बिल्कुल सही सोचा, वो है nuclear power plant. Nuclear power plant हमें बहुत ही क्लीन एनर्जी देते हैं। For example one kilowatt hour, मतलब जो आपके घर के बाहर मीटर लगा हुआ है, उसमें एक यूनिट अगर ये न्यूक्लियर पावर प्लांट पैदा करता है तो उसमें ये करीब 12 ग्राम तक के कार्बन डाइऑक्साइड बाहर निकालता है। लेकिन अगर वहीं हम इन ट्रेडिशनल कोल पावर प्लांट्स की बात करें तो वो करीब 820 ग्राम कार्बन डाइऑक्साइड एटमॉस्फेयर में बाहर निकालते हैं। देख रहे हो अब कहाँ 12 ग्राम और कहाँ 820 ग्राम कार्बन डाइऑक्साइड। तो इसीलिए जो न्यूक्लियर पावर प्लांट्स हैं उनको एक क्लीन एनर्जी का सोर्स माना जाता है। तो फिर प्रॉब्लम क्या है? मतलब सब कुछ तो अच्छा चल रहा है, तो प्रॉब्लम है यहाँ पर न्यूक्लियर वेस्ट। अब यहाँ पर मैं आपको न्यूक्लियर फिजन, न्यूक्लियर फ्यूजन के बारे में पूरी जानकारी नहीं देने वाला। अगर आपको उसके बारे में पूरी जानकारी चाहिए तो आप हमारे साइंस वाले चैनल को ज्वाइन कर सकते हो। वहाँ पर मैं जल्दी ही न्यूक्लियर पावर प्लांट्स के बारे में एक पूरी डिटेल वीडियो लाने वाला हूँ। अगर मैं यहाँ पर आपको छोटे मोटे मोटे तौर पर बताऊँ तो जो न्यूक्लियर पावर रिएक्टर होता है वो क्या करता है, उसमें एक बड़ा सब्सटेंस होता है, वो दो छोटे-छोटे सब्सटेंस में टूट जाता है और उसके टूटने की वजह से वहाँ पर आपको एनर्जी देखने को मिलती है और इसी एनर्जी का यूज हम लोग करते हैं पावर जनरेट करने के लिए, इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करने के लिए। तो अब ये जो बड़ी चीज है जो कि टूट कर आपको एनर्जी देती है, ये एक रेडियो एक्टिव मटेरियल होता है। रेडियो एक्टिव मटेरियल मतलब ऐसा मटेरियल जो कि टाइम के साथ अपने आप को तोड़ता रहता है और ये जो टूटते हैं, ये जो रेडियो एक्टिव मटेरियल होते हैं, ये इंसानों के लिए बहुत ही ज़्यादा खतरनाक होते हैं। इसीलिए पावर प्लांट बहुत ही ज़्यादा खतरनाक भी हो सकता है। आपको चेरनोबिल का केस तो याद ही होगा, वहाँ पर कितने सारे लोगों की जान गई थी और कितना बड़ा डिजास्टर वहाँ पर आया था। आज भी जो वहाँ पर कंडीशंस हैं वो रहने लायक नहीं है। अब ये जो मटेरियल है जो टूटता है वो धीरे-धीरे करके टूटता रहेगा, इसकी लाइफ साइकिल भी काफ़ी ज़्यादा होती है। जैसे फॉर एग्जाम्पल 5 साल, 8 साल, 10 साल। अब 10 साल के बाद जब ये टूट कर एनर्जी देना बंद कर देता है, उसके बाद क्या? तो ये जो चीज़ बच गई ना, जो कि अब हमारे किसी काम की नहीं है, लेकिन अभी भी ये रेडियो एक्टिव है, अभी भी ये इंसानों के लिए ख़तरनाक है, तो ये चीज़ आ जाती है आपकी न्यूक्लियर वेस्ट में। आपकी ये चीज़ हो गई, आपका जो पानी वगैरह यूज़ करा गया, जो एक कंटेनर जिसके अंदर ये रखा हुआ था, वो जो कंटेनर था उसमें जो इलेक्ट्रोड्स वगैरह थे, ये सारी चीज़ें आपकी आ जाती हैं न्यूक्लियर वेस्ट में, जो कि उस रेडियो एक्टिव मटेरियल के डायरेक्ट कॉन्टैक्ट में आई थी। तो इसी वजह से अब क्या करते हैं, मतलब क्या किया जा सकता है, ये जो वेस्ट है इनको किसी तरह बचा कर, मतलब किसी तरह कंटेनरों में भरकर दबाकर कहीं दबा दिया जाता है या कहीं ऐसी जगह रख दिया जाता है जहां पर इसका ह्यूमन कांटेक्ट बिल्कुल ना हो पाए, क्योंकि ये जो रेडियो एक्टिव वेस्ट है ये करीब दस हज़ार साल तक भी रेडियो एक्टिव रह सकता है। मतलब ये दस हज़ार साल तक इंसानों के लिए खतरनाक हो सकता है। तो अब आप खुद ही सोचो कि इतने सारे पावर प्लांट्स हैं, अब उसमें से मतलब हाँ माना कि बहुत टाइम तक जो रेडियो एक्टिव मटेरियल है बहुत टाइम तक चलता है, लेकिन अब धीरे धीरे करके जो वेस्ट है वो भी तो हमारा बढ़ता जा रहा है। तो अब जैसा कि पूरी दुनिया रिसाइकल के उस पर आ रही है, मतलब हर चीज़ को रिसाइकल करना चाह रही है, बिल्कुल वही सोच लेकर आए थे कुछ साइंटिस्ट जिनका ये मानना था कि अगर हम इस न्यूक्लियर वेस्ट को भी किसी तरह रिसाइकल कर पाए तो। और यहीं से हमारा कॉन्सेप्ट निकल कर आता है Nano Diamond batteries का। अब इस Nano Diamond battery में जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ होती है वो होती है जो न्यूक्लियर पावर प्लांट में मॉडरेटर का इस्तेमाल करा जाता है। वो जो मॉडरेटर होता है वो होता है ग्रेफाइट का बना हुआ। मॉडरेटर का काम होता है जो आपके न्यूक्लियर रिएक्शन है उसको कंट्रोल करना, ठीक है। पावर बहुत ज़्यादा निकलती है तो उसको मतलब वो इंटरनल काम है, वो मैं आपको साइंस वाले चैनल पे बता दूंगा। तो यहाँ पर आप ये समझ लो कि वो जो मॉडरेटर है वो बना होता है ग्रेफाइट का। अब ग्रेफाइट क्या है? ग्रेफाइट आपकी बनी होती है कार्बन की, आपका जो डायमंड होता है वो भी बना होता है कार्बन का। अब यहाँ पर ये जो ग्रेफाइट है जो कि रेडियो एक्टिव है, क्योंकि ये कितने साल, आठ साल दस साल तक उस रेडियो एक्टिव मटेरियल के सामने था, वहीं पर उसी के साथ रहता था, तो इसी वजह से रेडियो एक्टिविटी इसके अंदर भी कूट कूट के भर गई है। तो अब ये रेडियो एक्टिव जो ग्रेफाइट है ये धीरे धीरे करके अपने आप को नाइट्रोजन में कन्वर्ट करता रहता है। अब जो नाइट्रोजन निकलेगी वो आपके लिए बिल्कुल सेफ है, उससे आपको कोई भी खतरा नहीं है, लेकिन उस नाइट्रोजन के साथ साथ निकलती है यहाँ पर इलेक्ट्रॉन्स, और ये इलेक्ट्रॉन्स होते हैं काफी हाई पावर इलेक्ट्रॉन्स, और यही इलेक्ट्रॉन्स यहाँ पर सबसे बड़े खिलाड़ी हैं। रिसर्चर्स ने सोचा कि भाई देखो ये जो रेडियो एक्टिव वेस्ट है ये दिन पर दिन बढ़ता जा रहा है, इसका कुछ तो हमें करना पड़ेगा। तब उन्होंने देखा कि इससे जो नाइट्रोजन निकल रहा है वो तो हम एटमॉस्फेयर में छोड़ सकते हैं, उससे तो किसी को कोई हार्म होगा नहीं, और वहां पर जो इलेक्ट्रॉन्स हैं उसका इस्तेमाल हम अपनी एनर्जी को नीड को पूरा करने के लिए कर सकते हैं, तो क्यों ना हम इस चीज की एक battery बना दें। अब यहाँ पर इसके नाम में डायमंड क्यों है? क्योंकि इसका जो मॉलिक्यूलर शेप होगा वो एक डायमंड शेप में बनाया जाएगा, क्योंकि वो सबसे ज्यादा अभी तक जो डिजाइन जितने भी बने हैं उसमें सबसे ज्यादा एफिशिएंट वही है और हमें सबसे ज्यादा पावर उसी से मिल रही है। तो अब यहाँ पर होगा क्या, आपका जो ग्रेफाइट है वो धीरे धीरे करके नाइट्रोजन में टूट बनता रहेगा और उससे जो इलेक्ट्रॉन्स निकलेंगे वो हाई पावर इलेक्ट्रॉन्स आपके जो दीवारें हैं इस डायमंड की उससे टकराती रहेंगी और वो लगातार आपको पावर प्रोवाइड करती रहेगी। और अब इसकी सबसे अच्छी बात क्या है, मैंने आपको बताया ये जो रेडियो एक्टिव वेस्ट होता है ये दस हज़ार साल बीस हज़ार साल तक भी चल सकता है। तो बिल्कुल यही चीज़ यहाँ पर भी होगी, आपकी जो बैटरीज होंगी वो दस हज़ार साल पाँच हज़ार साल, मतलब आपकी लाइफ साइकिल तक तो गारंटी चलेंगी चलेंगी। तो यार ये तो बहुत कमाल की बात है, मतलब इतनी तगड़ी चीज़ हमें मिल गई है। प्रॉब्लम कहाँ आ रही है, अभी तक हम बनाए क्यों नहीं हमने ये? तो यहाँ पर देखो सबसे बड़ी बात है यहाँ पर डर की। पहला, आजकल लोग जो वाईफाई के सिग्नल से डरते हैं, ब्लूटूथ के सिग्नल से डरते हैं, मतलब लोग जो हैं वो क्वेश्चन में पूछते हैं कि भाई मैं अपने जो फ़ोन है वो अपने सर के आसपास रख के सो सकता हूँ। तो अब सोच रहे हो ऐसे इन्वायरमेंट में अगर ये बता दिया जाए कि आपके जो फ़ोन है उसके अंदर एक रेडियो एक्टिव मटेरियल है, तो सोच सकते हो जो कि एक्चुअल में आपके लिए खतरनाक है।
अब हालांकि यहाँ पर कंपनी का ये मानना है कि ये जो नैनो कोटिंग करी जाएगी, जो डायमंड की कोटिंग करी जाएगी, वो इस दुनिया के उस टाइम पर जो अर्थ पर सबसे हार्डेस्ट चीज़ होगी उसके ऊपर किया जाएगा। उसमें किसी भी तरह की टेम्परिंग नहीं की जा सकेगी, जानबूझकर उसको छेड़छाड़ उसके अंदर नहीं की जा सकेगी। अब ध्यान रहे, ऐसा कंपनी का क्लेम है, ये कंपनी कहती है, रिसर्चर्स कहते हैं जो इस चीज़ पर काम कर रहे हैं कि हम इसे मतलब ऐसा बनाएंगे कि इसे तोड़ा नहीं जा सकता, इसका जो मोलिकुलर स्ट्रक्चर है और इसका जो रेडियो एक्टिविटी है उसको हम बाहर नहीं निकाल पाएगा, मतलब कोई भी आसानी से बाहर नहीं निकाल पाएगा। और सॉरी अगर आपको ये बाहर जो काटने फूटने की आवाज़ आ रही है, मैं कुछ नहीं कर सकता, बहुत टाइम तक मैंने वेट कर लिया, अब ये आएगी आएगी, मैं कुछ नहीं कर सकता। हम्म, तो यहाँ पर हमें ये समझ में आ गया कि ये चीज़ काम कैसे करती है। अब हम बात करते हैं इसका एप्लीकेशन क्या है। तो यार आप खुद ही समझ लो, इसके एप्लीकेशन जो हैं वो एंडलेस हैं, मतलब एंडलेस। आपके पास एक बड़ी सी battery है, आप उससे अपने लाइफ टाइम तक अपने घर की पावर चला रहे हो। आपका Phone है, लाइफ टाइम तक आपको charge karne ki Jarurat नहीं। आपके जितने भी तार हैं, जितने भी चार्जर्स वगैरह हैं, उससे जो ई वेस्ट हो रहा है वो ई वेस्ट की समस्या ख़त्म। आपके इलेक्ट्रिकल व्हीकल्स हैं, आपको कभी charge karne ki Jarurat ही नहीं है, मस्त अपना एक बार ही charge करो, लाइफ टाइम चलाओ। ऐसे इलाके जहां पर अभी तक लाइट जो इलेक्ट्रिसिटी वायर्स हैं वो नहीं पहुंची है, जहां पर इतना इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है, वहां पर सोचो एक battery से मतलब पूरे गांव को एक एनर्जी मिल सकती है। तो जो इसके यूज सिनेरियो की पॉसिबिलिटी है वो बहुत मतलब एंडलेस है, उसका कोई एंड he नहीं है, इतनी ज़्यादा इसके यूजेस हैं। बहुत सारे लोगों को क्या होता है, पेस मेकर की ज़रूरत होती है। पेस मेकर मतलब जैसे किसी का दिल धड़कना बंद हो जाता है या फिर उसके दिल में कोई दिक्कत आ जाती है, तो एक आर्टिफिशियल पंप लगाया जाता है उसके दिल के अंदर, जो कि पंप करता रहे उसके खून को। तो उस पंप, अब ये जो पंप है वो एक हार्डवेयर है, वो एक मैकेनिकल चीज़ है, उसको एनर्जी चाहिए होती है कहीं से। तो इसमें क्या होता है, टाइम टाइम पर आपको ट्रांसप्लांट करवाना पड़ता है, उसकी जो battery है वो रिप्लेस करवानी पड़ती है। लेकिन ऐसे केस में अगर ये Nano Diamond battery आ जाती है तो उसको अपने लाइफ टाइम में कभी भी उस battery को चेंज करवाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो बताया ना, इसकी पॉसिबिलिटीज एंडलेस हैं। वेल, तो आपको सुनने में ये चीज़ कितनी कमाल की लग रही होगी ना कि मतलब यार कितना खतरनाक चीज़ है ये, अभी तक बनाया क्यों नहीं इसे। प्रॉब्लम कहाँ आ रही है अभी? तो यहाँ पर एक नहीं काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स हैं। नंबर वन, जो बड़ी अथॉरिटीज़ हैं, जो गवर्नमेंट है, उनसे सबसे पहले तो परमिशन लेना कि इसे हम कंज्यूमर बेस्ड प्रोडक्ट बना सकते हैं या फिर नहीं। क्यों? क्योंकि हम किसी भी एक जनरल आम आदमी के पास एक रेडियो एक्टिव, वो चीज़ अभी भी रेडियो एक्टिव है, उस चीज़ का अभी भी बहुत तरीके से गलत इस्तेमाल किया जा सकता है। तो ये चीज़ कमर्शियली लोगों तक, मतलब हर कोई एक्सेस कर सके ऐसी खतरनाक चीज़ को, इस चीज़ के लिए गवर्नमेंट बॉडीज़ को या फिर जो हमारी सिक्योरिटी सर्विसेज हैं उनको मनाना, ये एक अपने आप में ही बहुत ही बड़ा काम है। अब यहाँ पर कंपनी का ये भी कहना है कि वो लोग ये जो सी फोर्टीन कार्बन है, जो रेडियो एक्टिव ग्रेफाइट है, उसको ये लोग प्योरीफाई कर रहे हैं बिफोर जो कंज्यूमर के पास हमारा जाएगा प्रोडक्ट, वहां तक जाने से पहले ये लोग इस चीज़ को अच्छी तरीके से प्योरीफाई कर रहे हैं ताकि ये चीज़ कम से कम नुकसानदेह हो। लेकिन महाराज, जो ये इसका वर्किंग प्रिंसिपल है वो क्या है? इसका वर्किंग प्रिंसिपल ये है कि अगर एक रेडियो एक्टिव मटेरियल है, वो नाइट्रोजन लगातार हार्मलेस नाइट्रोजन देता रहेगा और उसके साथ वो इलेक्ट्रॉन्स देता रहेगा एनर्जी वाले, जिसका इस्तेमाल आप एज अ एनर्जी करोगे। तो यहाँ पर जब तक ये चीज रेडियो एक्टिव नहीं होगी तो वो battery किसी काम की होगी ही नहीं, अगर वो रेडियो एक्टिव ना रहा तो। तो वो तो रेडियो एक्टिव रहेगा जो आपका मेन मटेरियल है ग्रेफाइट। तो अब फिर फ़ायदा क्या, मतलब क्या आप प्यूरिफाई कर रहे हो? ये तो बस एक कहने वाली बात हो गई ना। यहाँ पर अगर हम इसके दूसरे प्रॉब्लम की बात करें तो वो है इसका डिज़ाइन और मैन्युफैक्चरिंग। अब क्योंकि ये एक रेडियो एक्टिव मटेरियल से बनाया जाएगा तो इसकी हैंडलिंग, इसका डिज़ाइन बहुत ही प्रिसाइज तरीके से करना पड़ेगा और इसमें किसी भी तरह के, किसी भी तरह के फ्लॉ के चांसेस नहीं होने चाहिए। <laughs> ऑब्वियसली इसका रीज़न है रेडियो एक्टिव मटेरियल। ये एक ऐसी खतरनाक चीज़ है जो कि आप दुनिया में सबके साथ बांटना चाहते हो, तो आप खुद ही सोचो कि इसमें पॉइंट वन परसेंट की भी गलती नहीं होनी चाहिए। जैसे आपको पता है ना कि Samsung की बैटरीज नोट नाइन जो आया था उसकी बैटरीज फटने लगी थी, तो मान लो अगर उसका पॉइंट वन परसेंट केस भी यहाँ पर देखने को मिल गया तो सोचो कितने लोगों की लाइफ जो है कॉम्प्रोमाइज हो सकती है। तब यहाँ पर जो इसकी तीसरी प्रॉब्लम है वो एक तरह से कहें तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, वो एक मेरा पर्सनल ओपिनियन है। देखो, एक कंपनी है जिसने एक मैन्युफैक्चरिंग प्लांट लगाया है, बहुत सारे लोगों को हायर करा है, हजार दस हजार लोगों को आर एन डी करी है, मतलब इतना ज्यादा पैसा लगाया है उसकी रिसर्च में। रिसर्च में सबसे ज्यादा पैसा लगता है किसी भी कंपनी में। तो अब इतना सारा काम करने के बाद अब ये जो प्रोडक्ट बना, ये एक ऐसा प्रोडक्ट है जो कि एक बार अगर कोई बंदा एक बार लेगा तो उसके बाद ये दोबारा उसको नहीं लेने वाला। तो अब यहाँ पर ये कंपनी इस चीज को कैसे बेचेगी? इसके उसके पास तीन तरीके हैं। पहला, या तो ये इसका इनिशियल प्राइस है वो इतना ज़्यादा हाई कर दे, जो भी अगर पूरी दुनिया में सारे लोग इसको ले लेते हैं तो इस कंपनी के पास इतना पैसा आ जाएगा कि ये आने वाले पाँच साल दस साल तक आराम से अपने एम्प्लॉयज़ को भी पैसा दे सकते हैं, अपना दूसरा भी जो काम है वो सब भी कर सकते हैं, ये सारा कुछ कर सकते हैं। लेकिन अब इनिशियल प्राइस अगर ये हाई कर देते हैं तो इसके कंज्यूमर जो है वो कम हो जाएंगे, तो ये भी एक ऑप्शन नहीं है। दूसरा ऑप्शन क्या है, कोई भी कंपनी अगर उसको सर्वाइव करना है, मतलब एक बार सामान उसने बेच दिया उसके बाद खत्म, अब दूसरा कोई ले नहीं रहा, उस कंपनी के पास इनकम आ नहीं रही, तो अब क्या वो कंपनी बंद करके चली जाए? जो लोग वहां पर काम कर रहे थे वो सब छोड़ छाड़ के चले जाएं? नहीं ना। तो इसीलिए हर कंपनी को चाहिए होता है रिकरिंग इनकम, मतलब किसी तरह वो लगातार उस चीज से पैसा लेते रहे। जैसे फॉर एग्जांपल यूट्यूब है, वो हर महीने आपसे प्रीमियम के नाम पे कुछ पैसे चार्ज करता है। आपका नेटफ्लिक्स है, वो एक बार आठ सौ रुपये में आपको लाइफ टाइम का एक्सेस नहीं दे देता, उसको हर महीने पैसे चाहिए ताकि वो कंपनी सर्वाइव करती रहे। तो बिल्कुल इसी तरह यहाँ पर ये लोग दूसरा क्या कर सकते हैं कि उसके प्राइस कम कर दिया उन्होंने, तो इससे कंज्यूमर बढ़ गए, लेकिन फिर भी वही बात है कि जो रिकरिंग इनकम है वो नहीं हो पा रही इनकी। तो अब यहाँ पर आ जाता है इनका बेचने का तीसरा तरीका, जो कि है रिकरिंग पेमेंट बेस्ड सिस्टम। मतलब ये लोग क्या करेंगे, आपको जैसे आज आप बिजली का बिल देते हो बिल्कुल उसी तरह आपके सामने घर के सामने एक battery लगा के चले जाएंगे। अब हर महीने आपको इस कंपनी को कुछ पैसे देने पड़ेंगे ताकि ये कंपनी भी सर्वाइव करती रहे, आपके ऊपर भी जो इनिशियल हाई कॉस्ट का जो वो था ना कि बहुत ज़्यादा कॉस्ट है, हम अफोर्ड नहीं कर सकते, तो ये आपके ऊपर भी ना आए और वो कंपनी भी लगातार चलती रहे। और ये जो तीसरा तरीका है ये मेरे लिए सबसे बेस्ट तरीका है, क्योंकि इससे हमारे पास एक ऐसा एनर्जी का सोर्स आ जाएगा जिससे इन्वायरमेंट को बिल्कुल भी खतरा नहीं है, बल्कि इन्वायरमेंट और ज़्यादा बच रहा है। जो न्यूक्लियर वेस्ट है उसको हम रिसाइकल कर रहे हैं, तो ये इसका सबसे बड़ी एडवांटेज है। लेकिन बात वहीं पर आ जाती है, अगर ये पहली दोनों प्रॉब्लम को सॉल्व कर लेते हैं और कंज्यूमर तक ले आते हैं तो तो बहुत ही अच्छी बात हो जाएगी। लेकिन अगर ये उन दोनों प्रॉब्लम को सॉल्व नहीं कर पाते तो भी आपके जो बॉडी के अंदर लगने वाली चीज़ें हैं वो, आपका जो स्पेस में अगर कोई चीज़ है जिसको एनर्जी की ज़रूरत है लगातार, वहाँ पर आप इस बैटरीज का इस्तेमाल कर सकते हैं, जहाँ पर जो लोगों, लोग हैं, जो एक आम जनता है, उससे इसका कोई भी लेना देना नहीं होगा। तो जहाँ पर भी हर कोई इसको एक्सेस नहीं कर पाएगा वहाँ पर यह चीज़ काफ़ी हद तक काम में आ सकती है जल्दी ही। लेकिन कंज्यूमर के लिए ये चीज़ अभी आना मार्केट में पॉसिबल नहीं है, फिलहाल तो पॉसिबल नहीं है। अब आगे जो भी हो वो हमें देखना होगा। तो बस मुझे उम्मीद है आपको आज की वीडियो समझ में आ गई होगी कि नैनो बैटरीज क्या हैं, कैसे काम करती हैं, अभी उसकी प्रॉब्लम क्या है और आगे क्या हो सकता है। तो अगर आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करना मत भूलना। अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके इस घंटे वाले बटन को दबाना बिल्कुल भी मत भूलना, क्योंकि हम ऐसे ही ज्ञान बांटते रहते हैं। जय हिंद, वंदे मातरम।